गुमला में नगर परिशद अराम जादा और काम कम कर रही है जिसका खमियाजा गुमला सहर की तिरपन हजार जनता को भुगतनी पड़ रही है हम बात कर रहे हैं गुमला सहर की जल संकट की गुमला सहर के सभी 22 वाड में सोलर जल मिनार की स्थापना की गई है लेकिन दूरभाग्ये कहे या विभाग की लापरवाही सबी जगह जलमिनार बेकार पड़े हुए जिसका कोई उपियोग नहीं हो रहा है लेकिन दो चार जलमिनार को छोड़ दिया जाए तो सहर की अधिकान जलमिनार बेकार पड़ी हुई है जिसका कोई उपियोग नहीं हो रहा और लोगों को पानी के लिए भटकना पड़ रहा है गुमला सहर का कई इलाका ड्राइ जोन है ऐसे सहरी जलापूर्ती योजना के तहत पाइप बिचाया गया है लेकिन सहर के अधिकान इलाकों में पाइप बिचाने के बाद भी पानी की सप्लाई नहीं हो रही है अगर कहीं पाइप है तो वहाँ पानी नहीं पहुंच रहा है जब से प्याव बना है अज टेक सही दन से चला नहीं है पूरा नल प्रॉनोच के लेगी है परसासन का ध्यान नहीं है इतना घर्भी पढ़ रहा है इतना लोग आता है पानी का बहुत तिलत हो गया है बस इस देंड में पानी का बहुत दिक्त है अब इसमों पाताशन से हम लोग गुजारिस है कि इसको बनवाद है तो आप लोग पानी कहां से लाते हैं बगर वह बहुत बुर्म है वह से फ़रते हैं पानी क्या समस्या है इस बीच तीन होगा करीब बंद है बीच तीन से समझे ना एक तो मतलब को वहां का समर्शेवल खर है और हम लोग मतलब की दर्खास दिये हुए थे रिशीव करके दिये थे लेकि काम हो रहा है इसा बात ने किसी को दोस्त नहीं देना है समान मतलब चला गया है राची रिपेरिंग के लिए कितने दिन हो गया रिपेरिंग के लिए दिये हुआ तीन चार दिन होगी है क्या नाम हूँ आपका रामजी पर्शाथ साहूँ प्रभातकावर.com विश्वास्वही रवतार नहीं